केवल एक बार में यह चीज़ नींबू के पौधे को फूलों और फलों से भर देगी। जिस नींबू के पौधे से फूल गिर जाता है तो इस चीज़ का आप एक बार इस्तेमाल कर लें, आपके नींबू के पौधे पर दोबारा फूल नहीं गिरेगा। बहुत बेहतर आपको अपडेट मिलेगा इस चीज़ से। ये क्या चीज़ है, कैसे काम करती है, सारी जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे rk gardening YouTube channel पे। मैं हूं आपका दोस्त राजेंद्र। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। गमलों में लगे हुए हमारे नींबू के पौधे हैं। एक चाइना नींबू का पौधा रखा हुआ है और ये देखिए एक कागजी नींबू है जिसमें काफ़ी फूल बना हुआ है, फल भी बहुत छट रहे हैं। लेकिन काफ़ी लोग परेशान रहते हैं कि हमारे नींबू के पौधे में एक आध फूल आता है और वह भी फूल झड़ जाता है, तो इस चीज़ से हम बहुत परेशान हैं। तो फूल को गिरने से कैसे रोकें, क्या सावधानी रखनी चाहिए? सबसे पहले तो हमें ये ध्यान रखना चाहिए, जब हमारा नींबू का पौधा जब फूल दे रहा हो उस समय हमें ये भूलकर भी गलती नहीं करनी चाहिए कि उसमें हमें ज़्यादा पानी नहीं देना चाहिए। हमें जितनी नींबू के पौधे में पानी की ज़रूरत है, क्योंकि इस नींबू के पौधे में ज़्यादा पानी देने से नींबू का पौधा फूल को गिरा देता है, जो भी एनर्जी उठाता है वो सिर्फ अपनी ग्रोथ में लगा देता है, इसलिए नींबू के पौधे से फूल गिरते हैं। नींबू के पौधे से एक भी फूल नहीं गिरेगा, जितने फूल आएंगे वो फल में कन्वर्ट होंगे। आप मेरे हाथ में जो शहद यानी कि हनी देख रहे हैं, जो मधुमक्खी का शहद होता है, आपको ये लेना है और एक लीटर पानी में आप एक चम्मच घोलकर आप इसका स्प्रे कीजिए हर तीसरे दिन अपने नींबू के पौधे पर। इससे आपके नींबू के पौधे पर पॉलिनेशन ज़्यादा होगा, पॉलिनेशन वाले जो कीट होते हैं वो ज़्यादा आएंगे, तो आपके पौधे पर बहुत ज़्यादा फूल बनेंगे और उसमें से फल भी बनेंगे। आप इस चीज़ की टेंशन बिल्कुल ना लें कि, कि आपके पौधे पर चींटियां या चेंटे आएंगे, तो इससे बिल्कुल भी नहीं आएंगे चींटियां आपके पौधे पर। तो यहाँ पे एक लीटर पानी में हमने एक चम्मच के करीब अंदाजे से डाल दिया है। एक स्प्रे बोतल में अब अच्छी तरीके से हम इसे घोल लेंगे और घोलने के बाद में हम अपने इस नींबू के पौधे पर इसका छिड़काव कर देते हैं। हर तीसरे दिन हमें इसका छिड़काव करना है और तीन बार ऐसा कर लीजिए, बस आपका नींबू का पौधा फूलों और फलों से भर जाएगा और लंबे समय तक आप अपने नींबू के पौधे से फलों को हार्वेस्ट कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप नींबू के पौधे से फल ले सकते हैं। हमें उम्मीद है कि वीडियो उपयोगी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मैं आपसे अगली वीडियो में फिर मिलता हूँ किसी नए टॉपिक के साथ। Thank you.